हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हैं आपके साथ एक नई उमंग और एक नए चैप्टर के साथ, जिसका नाम है सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स। जैसे ही दोस्तों आप सभी को पता है कि मटेरियल को ग्रुप में डिवाइड करें तो उनकी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी के बेस के ऊपर ही उनको डिवाइड करेंगे। जैसे कि बात करते हैं दोस्तों प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल्स की, सबसे पहले लस्टर। लस्टर मतलब कि शाइनी। अगर कोई मटेरियल शाइनी है तो उसके अंदर लस्टर की एक प्रॉपर्टी है उसकी। जैसे कि मेटल्स हैं अपनी, मेटल के अंदर आयरन, कॉपर, गोल्ड एटसेट्रा, जो भी आप को अपने हिसाब से जो भी एग्जाम्पल आप पुट करना चाहते हो तो आप उसके हिसाब से देख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं हार्ड मटेरियल। जो मटेरियल ईजिली कंप्रेस ना हो, मतलब जैसे ईजिली उसको हम लोग कंप्रेस ना कर सकें, वो हार्ड मटेरियल की एक प्रॉपर्टी है। जैसे कि वुड है, आयरन है, ईंटें हैं, अपने आसपास जैसे कोई टेबल है, कोई ये लगा के चलो आप कोई प्लास्टिक है। अब बात करते हैं दोस्तों सॉफ्ट मटेरियल की। ये वो मटेरियल होते हैं जो ईजिली कंप्रेस हो सकते हैं, जैसे कि स्पंज है, कॉटन है, ये दोस्तों ईजिली कंप्रेस हो सकते हैं, स्क्रैच किए जा सकते हैं, इसलिए इनको सॉफ्ट मटेरियल की कैटेगरी में रखा जाता है। बात करते हैं दोस्तों सोल्यूबल मटेरियल की। जो मटेरियल वाटर में सोल्यूबल है, मतलब कि घुलनशील है, जो पानी के अंदर घुल जाता है पूरी तरह से, उसको हम सोल्यूबल मटेरियल की कैटेगरी में रखते हैं। जैसे इसकी एग्जांपल है दोस्तों साल्ट, शुगर। बात करते हैं दोस्तों इनसोल्यूबल मटेरियल्स की। दोस्तों ये वो मटेरियल है जो पानी के अंदर पूरी तरह से नहीं घुलते, मतलब अघुल अघुलनशील मटेरियल को हम इनसोल्यूबल की कैटेगरी में रखते हैं, जैसे कि सैंड। दोस्तों बात करते हैं ओपेग मटेरियल की। दोस्तों ये वो मटेरियल है जिसके अंदर से हम आर पार नहीं देख सकते, जैसे कि वुड है। जैसे आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे, ये देखिए, ये ओपेग, ये लड़का लिए हुए है अपने हाथ में ओपेग मटेरियल, जिसके ये क्रॉस नहीं देख सकता। उसके बाद इसके एग्जाम्पल है दोस्तों वुड, मेटल कंटेनर या कोई दीवार है या कुछ जो भी अपने आप लेवल पे देख सकते, आप अपने लेवल पे इसके एग्जाम्पल देख सकते हो, मतलब याद रख सकते हो। बात करते हैं दोस्तों ट्रांसपेरेंट मटेरियल की। दोस्तों ये वो मटेरियल है जिनके अंदर से हम बिल्कुल क्लियरली देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे ये डायग्राम में लड़का देख रहा है, ये ट्रांसपेरेंट का एक एग्जाम्पल है। जैसे दोस्तों ग्लास है, वाटर है, एयर है हमारे सराउंडिंग में, जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है ट्रांसपेरेंट मटेरियल का। बात करते हैं दोस्तों ट्रांसलूसेंट की। ये दोस्तों वो ऑब्जेक्ट्स हैं मतलब जिनके अंदर से हम देख तो सकते हैं लेकिन क्लियरली नहीं देख सकते। दोस्तों जैसे ये धुंधला दिखाई देगा, मतलब विजिबिलिटी कम होगी उसके अंदर से। तो दोस्तों आज इतना ही, यहीं चैप्टर की समाप्ति होती है। Thank you. कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।